नमस्कार दोस्तो आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ वैभाव ग्लोबल लिमिटेड शेर का टेक्निकल एनिलिसेस और हम देखेंगे इस शेर में एक धमा के दार तेजी कब आएगी इस टॉक में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रेंगे और अंत में ये भी ड दोस्तो यहाँ पर अगरम बात करते इस शेर में रेजिस्टन्स के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस शेर में ये वाला जो ट्रेंड लाइन है ये ट्रेंड लाइन एक इंपोर्टन रेजिस्टन्स का काम कर रहा है क्योंकि यहाँ पर आप देखो दोस्तो इ इस share में एक अच्छा सा uptrend देखने को मिला था पर जैसे ये share इस trend lane के इधर पहुचा उसके बाद आप देखो इस share में गिरावट देखने को मिली गिरावट के बाद वापस जब तेजी आई तो वापस इस share ने इसी trend lane पे resistance phase किया और अभी भी आप देख सकते हो ये share इसी trend lane पे resistance phase कर रहा है तो यहाँ पर ये trend lane एक important resistance है अगर हम बात करते है resistance लेवल की तो यहाँ पर 395 का ये वाला लेवल एक अच्छा resistance है अगर ये share इस resistance का breakout देखा तो उसके बाद जो दूसरा resistance है वो है 417 रुपीस का लेवल आप देख सकतो यहाँ पर इस share ने अपना high price बनेया अगर हम बात करते हैं इस share में support की तो यहाँ पर 376 रुपीस का अच्छा support है यहाँ पर आप देख सकतो पहले भी share ने support लिया है इसी लेवल पर तो अगर हम बात करते हैं दूसरे support की तो यहाँ पर 360 रुपीस का जो लेवल है ये लेवल भी मुझे एक important support दिखाई दे रहा है क्योंकि यहाँ पर पहले इस share ने कई बार इसी लेवल पर resistance वेश किया था तो अभी ये share इसके उपर आ गया है तो ये level इस share के लिए support का का काम कर सकता है आई ये अप हम apply करते कुछ important technical indicators और देखते हैं ये indicators हमें क्या signal दे रहे हैं तो दोस्तो जब तक मैं MACD और RSI indicator को apply क कर रहे हो तब तक आप वीडियो को like कर सकतो और अगर अपने channel को subscribe नहीं किया तो ऐसे stock market related updates के लिए channel को भी subscribe कर दीचे दोस्तो यहाँ पर आप देख सकतो के MACD indicator में हमें negative histogram generate होते हुए दिखाई दे रहे हैं इसका ये अर्थ है के MACD bearish दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर दोस् clinical indicator मुझे थोड़े थोड़े bearish दिखाई दे रहे हैं दोस्तो अगर हम बात करते हैं इस share में खरिदारी करने की तो यहाँ पर आप इस share को तभी भाय करो जब यह share अपने यह resistance break करते हैं अगर यह share trend line को break करेगा उसके बाद इस share में एक अच्छी तेज़ी आएगी तो दोस के बाद जो सबसे पहला target रहेगा वो रहेगा 417 का level दूसरा target रहेगा 435 रुपीस का level पर दोस्तो अगर यह share यह resistance break नहीं करेगा तो यहाँ पर गिरावट आने के भी संभावना हो सकती है इसलिए अगर आपके पास कोई भी holding है तो आप इस share में 375 का stop loss लगा सकते हो तो आ है और आप है और अग्या है जजा एक उठीट करो कि आपके पस्वार दोल्णना हो नहीं कर